Hello friends, welcome to math special classes. तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं अपने time and work chapter की ओर, जो कि हम kiran prakashan book से सॉल्व कर रहे हैं और टाइप टू तक हमारे कंप्लीट हो चुके हैं सारे क्वेश्चंस। ठीक है, फिर हम चलते हैं अपने time and work के टाइप थ्री की ओर, जो कि हमारे kiran prakashan की बुक में जिस टाइप से क्वेश्चन दिए हुए हैं हम उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलो तो जल्दी से कॉपी और पेन निकाल लीजिए और जुड़ जाइए MATH SPECIAL CLASSES के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो time and work chapter है, टाइम मतलब समय एंड वर्क मतलब कार्य, समय और कार्य की बात करते हैं, जो कि हम kiran prakashan book से सॉल्व कर रहे हैं। और टाइप इसमें सॉल्व करेंगे हम कौन सा, थ्री के कुछ क्वेश्चंस हम इस वीडियोस में देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जल्दी से रीड कीजिएगा। किसी काम को कुछ आदमी तीस दिन में कर सकते हैं। ठीक है, किसी काम को कुछ आदमी, कुछ आदमी हम एक्स मान लेते हैं और तीस दिन में कर सकते हैं। देखो फ्रेंड्स किस टाइप से करना है। क्वेश्चन नंबर वन है कि कुछ आदमी किसी काम को तीस दिन में कर सकते हैं। जब भी कभी आदमियों के साथ में आपको दिन दिखाई देते हैं तो उनका आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये हमारा कुल काम होता है कहने को। ठीक है, आगे देखते हैं। यदि पांच आदमी और काम पर लगा दिए जाएं, यदि पांच आदमी और काम पर लगा दिए जाएं तो बीस दिन में पूरा हो जाता है। देखो अब पहले थे एक्स व्यक्ति, व्यक्ति हमें पहले नहीं पता था, तो मैंने क्या किया एक्स प्लस फाइव, पांच व्यक्ति और आगे, जब व्यक्ति ज़्यादा हो जाएंगे तो काम कहीं ना कहीं जल्दी निपट जाएगा। तो कितने दिन में निपट जाता है भाई, बीस दिन में निपट जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने तो कर ही लिया होगा, लेकिन मेरा कराना काम है तो मुझे भी कराना होगा। तो यहाँ पे जीरो से जीरो, ये कितना हुआ three x is equal to कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस दो पंजे दस। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से इसे माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा x is equal to ten. तो मतलब जो है कि कितने व्यक्ति पहले थे, x की वैल्यू, मतलब क्वेश्चन ये पूछेगा इस क्वेश्चन में कि पहले आदमी कितने थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो कितने थे, दस व्यक्ति थे। तो ये हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा। फटाफट से नोट कीजिएगा, वीडियो पॉज। चलो फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या दिया हुआ है देख लेते हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व करना है वो भी सीख लेते हैं। आठ पुरुष किसी काम को आठ पुरुष किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं। देखो आठ पुरुष किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं। मैं हमेशा जिस टाइप से कर रहा हूँ बस आपको वही चीज़ फॉलो करनी है। ठीक है, छः दिन कार्य करने के बाद देखो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा और अच्छे से डेरिवेट करूंगा, ठीक है। सबसे पहले देखो बारह इंटू आठ करेंगे तो ये हमारा क्या निकाल के देगा, डिटेल में चल रहे हैं पहले, बारह अट्ठे छियानवे, तो मतलब छियानवे, छियानवे मेरा क्या कहलाएगा, ये होगा मेरा टोटल वर्क। क्या होगा, टोटल वर्क, ठीक है। टुकड़ों में करते हैं फिर इकट्ठा समेट लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। छह दिन कार्य करने के बाद, तो भाई छह दिन तक तो इन आठों ने व्यक्तियों ने काम किया होगा, तो आठ व्यक्ति ने छह दिन में कितना कर लिया होगा, आठ इंटू छह, आठ छह अड़तालीस, माइनस कर दूं, छियानवे में से अड़तालीस जाएंगे तो बचेंगे कितने, अड़तालीस ही तो बचेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं। छह दिन कार्य करने के बाद चार पुरुष और आ गए, चार और पुरुष कार्य करने के लिए लगा दिए जाए। मतलब देखो आठ तो पहले से पुरुष थे मेरे पास, चार और आ गए, तो कितने हो गए पुरुष भाई, बारह व्यक्ति। अब बारह व्यक्ति इस कार्य को करेंगे तो बारह व्यक्ति इस कार्य को कितने दिन में कर लेंगे, तो बारह से भाग कर दूंगा तो दिन निकल के आ जाएंगे। भाई सीधी सी बात है, ऊपर क्या है, शेष कार्य बचा हुआ है जो कि हमें करवाना है कितने से, बारह व्यक्ति से। क्यों? क्योंकि अड़तालीस काम तो इन आठों ने फिनिश कर लिया और टोटल वर्क छियानवे था, छियानवे में से अड़तालीस माइनस करेंगे बचेगा अड़तालीस, अड़तालीस को बारह से भाग कर देंगे तो वो दिन निकल के आ जाएंगे जितने दिन में ये बारह व्यक्ति वर्क कंप्लीट करेंगे। तो बारह चौक अड़तालीस, ये चार दिन निकल के आया। और ये फोर डेज क्या होगा, फोर डेज वो वाली वैल्यू होगी जो कि शेष काम को पूरा कर रहे हैं, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या करें, तो शेष कार्य को कितने दिन में पूरा हो जाएगा, मतलब शेष कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा, तो कितने दिन में हो जाएगा, फोर डेज। तो फोर डेज क्या होगा हमारा आंसर। ओके फ्रेंड्स, अच्छा और कैसे देखो हम इसी चीज़ को, ये तो मैंने टुकड़ों में किया कि पहले आप बारह इंटू आठ करने पे कुल काम होता है, आदमियों में अगर मैं दिन का मल्टीप्लाई करता हूँ तो वो टोटल कार्य देता है, ठीक है। अब आठ आदमी छः दिन काम करते तो वो कितना हो जाएगा, अड़तालीस, ये छः दिन का काम हो गया। तो छः दिन का काम मैंने माइनस कर दिया, शेष बचा और बारह व्यक्ति आ गए, क्योंकि चार व्यक्ति और शामिल हो रहे हैं। पहले से कितने थे हमारे, पहले से आठ थे। अब इसी चीज़ को मैं कैसे करूँ, ये इससे रफ कर दूँ, चलो आप नोट कर लीजिएगा अगर नहीं किया तो। तो देखिए इसी चीज़ को मैं और कैसे कर सकता हूँ वो भी देख लेते हैं। देखो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बोला क्वेश्चन नंबर टू ही डिफाइन कर रहे हैं हम यहाँ पे। आठ व्यक्ति किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, बारह दिन में। देखना ध्यान से समझना, आठ व्यक्ति बारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है। उन आठ व्यक्तियों ने छह दिन तक तो कार्य किया होगा। भाई जो कुछ हो रहा है छह दिन बाद आ रहे हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, जो कुछ भी है वो मतलब छह दिन के बाद हो रहा है, तो प्लस कर लेंगे, ठीक है, प्लस कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे जो है अभी काम कंप्लीट नहीं हुआ, ठीक है। आठ इंटू छः करेंगे तो कहीं ना कहीं कम होगा क्योंकि यहाँ पे बारह दिन है, यहाँ कम रहेगा। अब देखो, अब आठ व्यक्ति पहले थे, चार और आगे तो कितने हो गए, आठ और चार बारह व्यक्ति और हो गए। अब ये बारह व्यक्ति उस काम को कितने दिन में करेंगे, ये एक्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है और हमारा जो है आंसर निकल के आ जाएगा। चलो तो कैसे देख लेते हैं। अब देखो बारह अट्ठे कितना हो गया, छियानवे। आप कोई भी पैटर्न फॉलो कर सकते हो, चाहे वो चाहे ये, कोई दिक्कत नहीं है। आठ छिंग अड़तालीस प्लस ट्वेल्व मल्टीप्लाई एक्स मतलब बारह एक्स, अड़तालीस को माइनस कर दूं तो बचेगा कितना, अड़तालीस बचेगा। भाई ये मत कहना कैसे अड़तालीस आया, छियानवे में से अड़तालीस माइनस कर रहा हूं तो अड़तालीस ही आएगा, ठीक है। बारह एक्स is equal to, अब बारह से काट लूँ, बारह चौक अड़तालीस, तो कितने दिन हो जाएंगे, x is equal to four हो जाएगा। तो आप कोई भी पैटर्न फॉलो कर सकते हो इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। और दोनों ही पैटर्न आसान है और सिंपल है, ये सिर्फ एक लाइन में लैंग्वेज के अकॉर्डिंग हो जाता है, वो हमें समझाने के लिए कराना होता है, मतलब टुकड़ों में कौन कितना काम है कैसे क्या है, ठीक है। वही चीज़ होती है यहाँ पे जो है, ये टोटल वर्क है, ये कुल काम हो जाएगा। ये जो छह दिन में छः छः दिन का वर्क है, ये कितने दिन का काम है, सिक्स डेज वर्क है। और ये रिमेनिंग वर्क को कितने दिन में करेगा, एक्स यहाँ पे क्या है मेरा दिन है, शेष काम को कितने दिन में, तो ये यहाँ पे ये क्या है, रिमेनिंग डे हमें निकालने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ शायद ये आप लोगों के क्लियर हो चुका होगा, फटाफट से नोट कीजिएगा। चलो तो हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर, ठीक है। रफ कर दूं, अगर नहीं किया है तो प्लीज वीडियो पॉज कर लीजिए। चलो फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर न्यू स्टूडेंट्स हो तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ना वीडियो सीरीज वे में देखें, मतलब फर्स्ट टाइप से देखें, और उससे पहले भी हमने कुछ बेसिक सीखा है तो उस बेसिक को भी कंप्लीट कर लीजिएगा, जिससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। सेकंड पॉइंट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड्स ग्रुप में, ठीक है फ्रेंड्स। चलो तो फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे, देखते हैं क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री। ए और बी किसी कार्य को क्रम से बीस और बारह दिन में कर सकते हैं। देखो बीस और बारह दिन में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ए और बी, ए किसी कार्य को बीस दिन में कर रहा है और बी जो है बारह दिन में कर रहा है। अब देखो बी, ए और बी बीस और बारह दिन में कर रहे हैं। सबसे पहले इनका एल सी एम ले लेते, वही कहानी है, बारह बीस तिया साठ, बारह पंजे साठ। अब आगे की कहानी देखते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहे हैं। ए ने अकेले कार्य प्रारंभ किया, तत्पश्चात चार दिन बाद, चार दिन मतलब चार दिन तक तो ए ने काम किया होगा ना, तो चार दिन में ए ने कितना कर लिया होगा हम ये देख लेते हैं। तो ए ने चार दिन में कितना कर लिया होगा भाई, ए ने एक दिन में कितना करता है तीन, तो चार दिन में कितना कर लेगा, तीन चौको बारह।
बारह काम यहाँ पे हो गया, ठीक है, ये ए ने कर लिया। आगे बोल रहा है क्वेश्चन, चार दिन बाद बी भी सम्मिलित हो जाता है और कार्य पूरा करने तक दोनों मिलकर कार्य किया, तो कार्य कुल कितने दिनों में होगा। अब देखो, अब इसके साथ में बी भी शामिल हो जाते हैं तो ए प्लस बी शामिल हो जाते हैं। अब दिन नहीं पता हमें, दिन नहीं पता, लेकिन इनकी इफिशियंसी कितनी है ये बताओ, तीन पाँच और तीन आठ, मतलब ये क्या है, आठ मेरी क्षमता है, ठीक है। ये चार क्या था, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, ये थे दिन, ये क्या थी, ए की क्षमता थी, और ये वो काम है जो कि हो चुका है, तो मैं माइनस कर दूं, शेष बचा हुआ काम कितना रह जाएगा, शेष बचा हुआ काम बचेगा अड़तालीस, माइनस करने पे कितना हो जाएगा अड़तालीस। और जो शेष काम है उसे कौन कर रहा है, उसे कर रहे हैं ए प्लस बी। तो ए प्लस बी करेंगे तो कितने समय में कर लेंगे, तो देखो अड़तालीस काम है और इन दोनों की क्षमता कितनी है आठ, आठ से डिवाइड कर दूं, आठ छिंग अड़तालीस, तो मतलब शेष काम को करने में कितने दिन लगे, सिक्स डेज। अच्छा अभी एक बात बताओ, क्वेश्चन पूछ रहा है कि कुल काम कितने दिन में हुआ, तो भाई छह दिन तो ये लग गए मुझे, छह दिन तो अड़तालीस काम करने में लग गए। भाई टोटल काम तो साठ था ना, साठ में से अड़तालीस काम करने में कितने दिन लग गए भाई, आठ दिन लग गए। लेकिन इस बारह काम को करने में कितने दिन लगे, चार दिन और लगे ना, तो आठ और चार कितने हो जाएंगे टोटल मिलाकर six plus four is equal to कितने हो जाएंगे, सॉरी यहाँ पे सिक्स डेज है, ये क्या है छः दिन है और ये चार है, छः और चार कितना हो जाएगा टेन डेज। ये हमारा एक्यूरेट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन ने कुल पूछा है, ठीक है, तो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, कार्य कुल कितने दिनों में होगा, ठीक है, फटाफट से नोट कीजिएगा प्लीज। चलो फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। साठ आदमी किसी कार्य को ढाई सौ दिन में कर सकते हैं। देखो आप या तो इसे सीरीज बनाकर कर लीजिए या वैसे कर लीजिए। साठ आदमी किसी कार्य को ढाई सौ दिन में कर सकते हैं, मतलब दो सौ पचास दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है, दो सौ पचास दिन में पूरा कर सकते हैं। अब आगे क्या बोल रहा क्वेश्चन, उन्होंने उन्होंने क्या मतलब है, साठ आदमियों ने साठ आदमियों ने दो सौ दिन तक कार्य किया। कितने दिन तक, दो सौ दिन तक कार्य किया। देखो अब दोबारा साठ आदमियों ने दो सौ दिन तक कार्य किया। आप चाहो तो टुकड़ों से भी कर सकते हो बीच बीच में, जैसे मैंने पहला वाला क्वेश्चन किया था, सेकंड वाला, ठीक है। दो सौ दिन तक कार्य किया, उसके पश्चात खराब मौसम के कारण दस दिन के लिए बंद करना पड़ा। मतलब खराब मौसम, बारिश के कारण क्या होता है कि काम जो है दस दिन के लिए बंद हो जाता है। तो हमें जो है काम जो है ढाई सौ दिन में ही समाप्त करना है, ठीक है, काम जो है ढाई सौ दिन में ही समाप्त करना है। इस क्वेश्चन में ध्यान से देखना, दस दिन बंद करना पड़ा। काम को नियत समय पर पूरा करने के लिए कितने और आदमी काम पर लगाने होंगे। तो देखो साठ साठ आदमी ढाई सौ दिन में कर सकते हैं। साठ आदमी ने दो सौ दिन तक काम किया, फिर उसके बाद खराब मौसम था तो इसलिए मैं साठ में कुछ आदमी और जोड़ना चाहता हूं, और ये आदमी जो है और ये आदमी जो है ये आदमी के पास कितने दिन होंगे, सबसे पहले मैं ये बात करूंगा, तो कितने दिन होंगे जरा ये बता दीजिए मुझे। टोटल दिन थे ढाई सौ, ढाई सौ में से दो सौ दिन इन्होंने काम कर लिया। भाई दस दिन मौसम खराब था, उस दिन तो किसी ने काम नहीं किया, तो बचे कितने, ढाई सौ में से दो सौ गए तो पचास बचे, पचास में से दस और लेस कर देंगे तो कितने दिन ये काम करेंगे, मात्र फोर्टी डेज। कितने दिन काम करेंगे, फोर्टी डेज। मैं बोल दे रहा हूँ, अगर कैमरे में नहीं आ रहा हो तो कोई दिक्कत मत लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। साठ प्लस एक्स है इंटू फोर्टी है, इंटू फोर्टी, क्यों, क्योंकि ढाई सौ दिन का टोटल टाइम था, टोटल ढाई सौ दिन का ठेका था, उसमें से दो सौ दिन कंप्लीट हो गए, बचे कितने, ओनली चालीस दिन। क्यों, क्योंकि दस दिन खराब मौसम के चले गए। अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान से कैलकुलेट करना आसानी से, ठीक है। पच्चीस छिक्के डेढ़ सौ, पच्चीस छिक्के डेढ़ सौ और दो जीरो, यहाँ कितना हो गया पंद्रह हजार, छः दूनी बारह, ये कितना हो गया बारह हजार, प्लस ये कितना हो जाएगा चार छः चौबीस, चौबीस सौ प्लस कितना हो जाएगा चालीस एक्स, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं हम, अब देखो बारह हजार को इधर लेके आऊं तो माइनस कर दूं तो पंद्रह में से बारह गए तो बचे कितने, तीन हजार, is equal to कितना हो जाएगा चौबीस सौ प्लस फोर्टी एक्स, ठीक है। अब चौबीस सौ को इधर लेके आऊं तो कितना हो जाएगा भाई छः सौ, छः सौ is equal to कितना होगा चालीस एक्स। अच्छा तो एक्स is equal to कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो, चार से कितनी बार जाएगा पंद्रह बार, तो एक्स is equal to कितना हो जाएगा फिफ्टी डेज हमारा क्या होगा, सॉरी फिफ्टी डेज नहीं, कितने आदमी अतिरिक्त लगाए हैं तो पंद्रह आदमी। एक्स क्या हमारा मैन है, क्या है मैन है, ठीक है। तो यहाँ पे पंद्रह आदमी और लगाने होंगे तब जाकर काम ढाई सौ दिन में कंप्लीट होगा। क्यों लगाने पड़े, क्योंकि खराब मौसम के कारण कुछ दिन की छुट्टी हो गई। अब छुट्टी हो गई तो उस टाइम को तो हम वापस ला नहीं सकते, समय कभी वापस नहीं आता, तो हम ये कर सकते हैं कि कुछ व्यक्ति और लगा दे तो टाइम जो है समय पर, मतलब काम जो है समय पर हो जाएगा। फटाफट से नोट कीजिएगा फोर्थ वाला क्वेश्चन। चलो तो हम इसे रफ कर लेते हैं, जल्दी से नोट कीजिएगा प्लीज। चलो फिर हम चलते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दिया हुआ जरा देखिएगा। पैंतालीस आदमी एक काम को सोलह दिन में कर सकते हैं। जब भी कभी इस टाइप से सेंटेंस मिले तो सबसे पहले पैंतालीस आदमी इंटू सोलह कर लेना है, ठीक है। आगे की ओर चलते हैं। उनके काम शुरू करने के चार दिन बाद, मतलब पैंतालीस लोगों ने चार दिन तक तो काम किया होगा। पैंतालीस इंटू कितना चार कर लिया मैंने, पैंतालीस इंटू चार उनके साथ छत्तीस आदमी और मिल गए। भाई पैंतालीस में छत्तीस जोड़ो, पहले तो पैंतालीस में छत्तीस जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चार और चार आठ, मतलब इक्यासी। तो यहाँ पे प्लस करके इक्यासी। और अब कितना समय लगेगा, क्वेश्चन देखो दोबारा और मैच करो मैंने क्या क्या किया। पैंतालीस आदमी एक कार्य को सोलह दिन में कर सकते हैं, पैंतालीस आदमियों ने चार दिन तक कार्य किया, उसके बाद में छत्तीस आदमी और आ गए। तो इस इक्यासी में, इस इक्यासी में क्या क्या है, इसमें दो चीजें, पहले वाले पैंतालीस व्यक्ति प्लस छत्तीस व्यक्ति, क्योंकि भाई अब तो शामिल हो गए। तो अब शेष कार्य को समय कितना लगेगा, क्वेश्चन ने क्या पूछा है, शेष काम पूरा करने में अब और कितने दिन लगेंगे, तो कितने दिन लगेंगे भाई, एक्स। अब हमें ये फाइंड आउट करना है। अब देखो तो फाइंड आउट कैसे करना है। अब सबसे पहले यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सोलह पंजे अस्सी, अस्सी की जीरो होती है, आठ कैरी होती है। सोलह चौको चौंसठ होते हैं, चौंसठ में आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, बहत्तर। कितना हो जाएगा, सात सौ बीस। अब सात सौ बीस is equal to कितना हो जाएगा, चार पंजे बीस हो जाएगा, जीरो दो कैरी, चार चौको सोलह, सत्रह अठारह, कितना हो गया एक सौ अस्सी, प्लस ये कितना हो गया एट वन एक्स हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या करना है, सिंपली इसे इसमें से माइनस कर देता हूं। तो देखो अठारह माइनस करूंगा तो कितना बचेगा, चौवन, मतलब पाँच सौ चालीस। पाँच सौ चालीस मैंने क्या किया, एक सौ अस्सी को इसमें से घटा दिया, सात सौ बीस में से इधर लेके आऊंगा, is equal to कितना है एट वन एक्स। तो एक्स is equal to कितना हो जाएगा भाई, पाँच सौ चालीस बट्टे में इक्यासी, मतलब एट्टी वन। नौ से काट लें, नौ नम इक्यासी, नौ छः चौवन जीरो। अब क्या करें, तीन से काट लेते हैं, तीन दूनी छः जीरो, तीन तिरका नौ, तो बीस बट्टे तीन कितना होता है हमारा, छः सही दो बट्टे तीन। तो यहाँ x is equal to कितनी वैल्यू निकल के आएगी, छः सही दो बट्टे थ्री जो है हमारा समय लगेगा। मतलब ये क्या है हमारे रिमेनिंग डे से और कितना समय लगेगा हमें, मतलब ये समय लग जाएगा। और ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। फटाफट से नोट कीजिएगा प्लीज़, जल्दी से नोट कीजिएगा। चलो तो नोट कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो वीडियो पॉज कर लीजिएगा।
फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया हुआ देख लेते हैं, बहुत सिंपल वे से सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एक किसी काम के चार बट्टे पाँच भाग को बीस दिन में, ये तो आपने कर ही लिया होगा जिन्होंने सीधे सीधे कराया है, ठीक है, क्योंकि मैंने बेसिक में भी ये क्वेश्चन कराया है। चार बट्टे पाँच भाग को मतलब चार बट्टे पाँच भाग को कितने दिन में कर रहा है भाई, बीस दिन में कर रहा है। कितने दिन में, बीस दिन में कर लेता है। फिर वह बी को बुलाकर, फिर वह बी को बुलाकर का मतलब क्या है, ए प्लस बी, बी को बुलाकर या बी की सहायता लेकर, उसका मतलब क्या होता है भाई, बी किसी की सहायता करेगा या कोई बुलाएगा तो दो व्यक्ति तो होंगे नहीं कम से कम, ठीक है। तो ए प्लस बी शेष काम को, भाई देखो पांच बट्टे चार बट्टे पांच काम यहाँ पे हो गया, तो शेष कितना बचा होगा, एक बट्टे पांच काम बचा होगा। अब एक बट्टे पांच काम को वो तीन दिन में कर लेते हैं। जब तीन दिन में कर रहे हैं तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, पांच से मल्टीप्लाई बीस पंजे सौ, सौ बट्टे चार कितना हो जाएगा पच्चीस। ये आप लोगों को बताया हुआ बेसिक में कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह। अब एल सी एम की बात करें तो एल सी एम आ जाएगा कितना डेढ़ सौ, कितना होगा वन फिफ्टी। पच्चीस के डेढ़ सौ होते हैं, पंद्रह ढाई डेढ़ सौ होते हैं। अब यहाँ पे देखो ए की वैल्यू तो मुझे पता है, ए की वैल्यू कितनी है छः, तो ए is equal to कितना दिया है सिक्स, और A plus B is equal to कितना है, A plus B is equal to है टेन। जब A plus B is equal to ten है तो ए की वैल्यू छः रख दूँ तो बी की कितनी होनी चाहिए, तो बी is equal to निकल के आ जाएगा क्या फोर, तो बी is equal to कितनी आएगी फोर आ गई। अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बी को उस काम को अकेले करने में कितना समय लगेगा। बहुत सिंपल है, तो काम कितना हमारा डेढ़ सौ, और डेढ़ सौ काम को बी अकेला करेगा तो बी की इफिशियंसी कितनी है चार, चार से भाग कर दें तो चार से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, आधा कर लेते हैं पहले, एक काम करते हैं पिचहत्तर पिचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, इसे भी आधा कर दें। अब पिचहत्तर बट्टे दो, पिचहत्तर बट्टे दो मतलब साढ़े सैंतीस, क्यों पैंतीस दूनी सत्तर होते हैं, तो कितना हो जाएगा सैंतीस सही एक बट्टे दो, ये क्या होगा डेज। ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, फटाफट से नोट कर लीजिएगा, सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, और आपको मैंने ये बेसिक कॉन्सेप्ट वीडियो में और बहुत सारी जगह मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता रखी हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फटाफट से नोट कीजिएगा प्लीज़। और प्लीज़ फ्रेंड्स आपके कमेंट और लाइक बहुत कम आ रहे हैं, तो प्लीज़ ऐसा ना कीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं एकदम बेस्ट तरीके से, किरण पब्लिकेशन की बुक सॉल्व कराई जा रही है, तो ये आपके लिए है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि लाइक और कमेंट आप ज़रूर करोगे, जैसा भी हो, कोई भी क्वेश्चन हो वो चीज़, या फिर अच्छा लगे तो अच्छा लाइक, जो कुछ भी है, ठीक है। अपने दिल की बात हम तक तो पहुँचाओ, हम तो अपने दिल की बात पहुँचा रहे हैं, ठीक है। चलो फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। किसी काम के सात बट्टे दस भाग को ए पंद्रह दिन में, किसी काम के सात बट्टे दस भाग को ए जो है पंद्रह दिन में कर रहा है, मतलब ए जो है सात बट्टे दस भाग को पंद्रह दिन में, सेम क्वेश्चन सेम पैटर्न, ठीक है, पंद्रह दिन में कर लेता है। उसके पश्चात बी की सहायता, मतलब बी को बुला लेता है तो सहायता कर रहा है तो ए प्लस बी हो गई। अब जो है शेष काम कितना बचा, तीन बट्टे दस बचा ना, क्योंकि दस में से सात घटा दिए तो कितना आया, तीन बट्टे का दस बट्टे में। और कितने दिन में कर लेते, ये हमें क्वेश्चन में देखा चार दिनों में पूरा कर सकते हैं। कब, शेष काम को, ठीक है, ध्यान से देखना, शेष काम जरूर होना चाहिए, ठीक है, चार दिन में कर लेते। अब ए और बी मिलकर इस कार्य को कितने दिन में करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, दस चौक चालीस, चालीस बट्टे तीन, यहाँ कितना हो जाएगा फोर्टी बाई थ्री, ये कितना हो जाएगा डेढ़ सौ बट्टे सात। सबसे पहले एल सी एम लीजिए। एल सी एम लेने के लिए हमें ये नीचे वाली वैल्यू को भूल जाना है और ऊपर वाली वैल्यू से हमें कैसे भी करके एल सी एम ले लेना है। तो एल सी एम लेंगे तो कितना आएगा, यहाँ से यहाँ से आएगा आपका छह सौ, कितना आएगा छह सौ आएगा। उससे पहले कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है जिससे जिसमें दोनों का भाग चला जाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हम देख लेते हैं, देखो पंद्रह चौके साठ, ये कितनी बार गया, चार बार, लेकिन अब इस सात का क्या करेंगे मल्टीप्लाई, तो चार सत्ते कितना हो जाएगा, यहाँ पे जो एफिशिएंसी बनेगी वो अट्ठाईस बन गई, ठीक है। अब यहाँ देखो चार से काटेंगे पंद्रह, तो पंद्रह इंटू तीन करेंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस। अब इस क्वेश्चन में देखो मजेदारी वाली बात क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन में आप लोग क्या करोगे, ए प्लस बी या बहुत से तो सीधे सीधे जोड़ देंगे, ठीक है, क्योंकि ए ये बी ये वो ये नहीं देख पाती कि ए बी है इसके साथ में, तो भाई टू ए प्लस बी कर दिया है आपने, ठीक है। कहीं कहीं पे क्या होता है कि आप जो है और गलती कर देते हो, तो वो गलती मत करना। यहाँ पे देखो ए और बी मिलकर निम्न में से कितने समय में, भाई ए और बी की स्पेशली क्षमता हमें दी है कितनी है पैंतालीस, भाई ए और बी तो है, तो इसका तो कोई रोल ही नहीं है, इसका तो सिर्फ यहीं पर रोल है एल सी एम तक। ए प्लस बी हमें पता है पैंतालीस है, तो छह सौ काम को पैंतालीस से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा जरा बताइएगा। तो भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच से काट लें एक सौ बीस, पाँच नम पैंतालीस, तीन से काटे तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ। अब तीन से काटेंगे तो कितना हो जाएगा तेरह सही एक बट्टे तीन दिन। ये क्या होगा हमारा आंसर हो जाएगा। तो सिंपल वे से आप जो है सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन है, मुझे पता है आप लोगों का हो सकता है डाउट हो, लेकिन आज वो डाउट क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ अगर डाउट क्लियर हुआ तो प्लीज़ लाइक जरूर करना। ओके फ्रेंड्स, चलो फिर हम चलते हैं अपने next question, question number eight की ओर। क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं, ठीक है।
ध्यान से देखिएगा, सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर एट है आपकी स्क्रीन पे, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। एक व्यक्ति एक कार्य को डेढ़ सौ दिन में कर सकता है। देखो एक व्यक्ति एक कार्य को डेढ़ सौ दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। ये लैंग्वेज में बिल्कुल मतलब इस क्वेश्चन के लिए अच्छी नहीं है। सिर्फ आपको क्या करना है, डेढ़ सौ दिन में पूरा करना है, मतलब कोई भी काम है डेढ़ सौ दिन का ठेका लिया है, ठीक है। दो सौ व्यक्ति, पहली लाइन को आप छोड़ दीजिए, अभी यहां से पढ़िए, उसमें वह दो सौ व्यक्ति नियुक्त करता है, मतलब दो सौ व्यक्ति मैंने काम पर लगा दिए, दो सौ व्यक्ति काम पर लगा दिए, लेकिन पचास दिन बाद पता चला, लेकिन पचास दिन तक इन्होंने कार्य किया तो पचास दिन बाद पता चला कि कार्य का एक बट्टे चार हिस्सा ही हो पाया है। एक चौथाई का मतलब है एक बट्टे चार, और एक बट्टे चार में से मतलब यहाँ पे अगर एक काम हुआ तो दूसरी साइड में कितना रिमेनिंग बचा हुआ है शेष कार्य, भाई तीन बचा हुआ, क्यों, टोटल है कितना चार, ये चार क्या होता है मेरा कुल कार्य होता है ना। तो कुल कार्य में से माइनस कर दूं कितना, एक, एक माइनस कर दूं तो तीन बचा शेष। अब आगे देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन। एक चौथाई पूरा हो पाया, तदनुसार वह पूरा कार्य नियत समय पर, नियत समय पर समय कितना है सर, समय डेढ़ सौ, डेढ़ सौ दिन, वन फिफ्टी डेज हमारे पास समय है। डेढ़ सौ में से पचास दिन हम खो चुके हैं, पचास दिन में मात्र एक काम हो पाया है। अब बचे हैं मात्र दो सौ दिन, कितने बचे हैं, सौ दिन बचे हैं, सौ दिन बचे हैं और जो है काम बचा है तीन गुना। अब देखो अब कैसे करवाना है, तो कहीं ना कहीं कुछ व्यक्ति और लाने पड़ेंगे। क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। तदनुसार वह पूरा निश्चित समय पर करने के लिए उसे व्यक्ति अतिरिक्त नियुक्त करने होंगे। कितने व्यक्ति और, तो मैं मान लेता हूँ यहाँ पे दो सौ तो पहले के थे व्यक्ति और प्लस एक्स जो है अब नए व्यक्ति आ गए, और कितने दिन में इन्हें ये कंप्लीट करना है भाई, सौ दिन में ही तो करना है। क्यों सर? क्योंकि डेढ़ सौ दिन का ठेका लिया है। वहां पर जो फर्स्ट लाइन में दिया हुआ है एक व्यक्ति एक कार्य को डेढ़ सौ दिन में पूरा कर सकता है, यहाँ पे सिर्फ इतना मतलब है कि डेढ़ सौ दिन में कार्य पूरा करना है। अब चाहे इधर करो चाहे उधर करो, ये पूरा टोटल होना चाहिए डेढ़ सौ वन फिफ्टी डेज में, ठीक है। चलो तो अब कैलकुलेट कर लेते हैं हम। तो देखो दो जीरो हैं, दो जीरो से ये दो जीरो हटा दूं, ठीक है। अब ये कितना हो गया, पचास दूनी सौ हो गया, सौ में तीन का गुणा करूंगा तो तीन सौ हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ is equal to एक का तो कोई मतलब ही नहीं है, तीन का मल्टीप्लाई कर दिया तीन सौ हो गया, और इधर कितना बचा दो सौ प्लस एक्स, तो एक्स is equal to कितना हो जाएगा, तीन सौ में से दो सौ जाएंगे तो सौ, ये क्या होगा हमारा आंसर हो जाएगा। समझ गए। तो उसे कितने व्यक्ति और लाने होंगे, सौ व्यक्ति और लाने होंगे, उन्हें काम पे लगाना होगा, ठीक है। फटाफट से नोट कीजिएगा प्लीज। चलो तो हम इसे रफ कर लेते हैं।
फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं, किस प्रकार से सॉल्व करना है वो भी सीख लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, तीस कारीगर किसी काम को छत्तीस दिन में कर सकते हैं। देखो तीस कारीगर है किसी काम को छत्तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। मैंने आपको बताया दिन और कारीगर या आदमी जो भी हो आपको मल्टीप्लाई करना है, और ये मल्टीप्लाई इसलिए करते हैं क्योंकि हमें टोटल वर्क निकालना होता है। ठीक है, आगे देखते हैं, तीस दिन बाद कुछ और कारगर आगे भाई। अब आप जैसे बोलोगे वैसे कर देंगे, चाहे तो टुकड़ों में कर लो चाहे एक सीरीज बनाकर कर लो। तो ध्यान से देखो सीरीज कैसे बनती है, ठीक है, ध्यान से देखना। तीस दिन बाद, तीस दिन बाद हो रहा है तो मतलब इन तीस व्यक्तियों ने कम से कम तीस दिन तो कार्य किया होगा भाई। ये वाला तीस कौन सा है, ये है मेरा क्या व्यक्ति, और ये वाला तीस क्या है भाई, ये है मेरा तीस दिन। समझ गए जो क्वेश्चन में आगे दिया है तीस दिन। अब आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन, कुछ कामगार और लगाए गए, मतलब अब जो है इसके बाद में तीस प्लस एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि तीस तो आदमी पहले के थे, अब कुछ आदमी और आगे तो प्लस एक्स, इसके नीचे मैं लिख दूंगा, ठीक है, तीस प्लस एक्स। आगे क्या बोल रहा है, तथा कार्य दो दिन में पूरा कर लिया। यहां पे एक में से दो नहीं आएगा भाई, दो नहीं आएगा, बुक में आप चेंज कर लीजिए, दो की जगह पे चार कीजिएगा। कितना, फोर। कितने दिन में हो रहा है काम जो है आगे का, चार दिन में हो रहा है। मल्टीप्लाई करेंगे कितने का, फोर का। दो का मत करना, उसे चेंज कर लेना अपने पेन से, वहां दो लिखा हुआ है वो दो नहीं होगा चार होगा। समझ गए, ठीक है। चलो अब कैलकुलेट कर ले रहे हैं, तो कैलकुलेट करने पे कितना हो जाएगा, तीन से तीन छिंग अठारह की आठ, एक कैरी तीन तिरका नौ और एक दस, one zero eight zero is equal to कितना हो जाएगा, तीन तिरका नौ मतलब नौ सौ हो गया, और is equal two plus चार तीय बारह मतलब कितना हो गया, चार तीय बारह, एक सौ बीस प्लस फोर एक्स। ठीक है, अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नौ सौ को सबसे पहले इधर भेज दूँ तो इधर भेजूंगा, नौ सौ माइनस करने पे कितना बचेगा, एक सौ अस्सी। ठीक है, is equal to कितना हो जाएगा, एक सौ बीस प्लस फोर एक्स। ठीक है, अब क्या करना है, एक सौ बीस को इधर भेज दूँ, पहले हमने ये भेजा इधर, फिर अब ये वाला भेज रहे हैं, तो कितना बचेगा भाई, साठ बचेगा। साठ is equal to कितना हो जाएगा, फोर एक्स। तो एक्स is equal to कितना आ जाएगा, फिफ्टीन, और फिफ्टीन is right answer, एकदम करेक्ट आंसर। तो मैंने जो बोला उस बात को आप गौर कीजिएगा और उसे चेंज कर लीजिएगा, वहाँ पर दो नहीं होगा, वो मिस प्रिंट है, चार होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलो फटाफट से नोट कीजिएगा प्लीज़। तो हो सकता है आपका भी आंसर नहीं आ रहा हो तो अब आ जाएगा, समझ गए। चलो इस वीडियो में हम एक और क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, मैं रफ कर देता हूँ इसे, जल्दी से नोट कीजिएगा प्लीज़ इसे। और प्लीज़ फ्रेंड्स, आप लोगों के कमेंट व्यू बहुत कम आ रहे हैं, हम आपसे कैसे कहें। आप लोग अगर अपनी जो भी चीज़ें, मतलब जो आपसे चीज़ ली जा रही है, सिर्फ एक कमेंट एक लाइक जिसमें दो मिनट मुश्किल से लगता होगा, ठीक है, तो अगर आप वो भी नहीं दे पाओगे तो फिर हमारा दिल कैसे करेगा वीडियो बनाने के लिए। देखो हम यहाँ पे वीडियो बनाते हैं तो आपको नहीं पता कितना टाइम यहाँ पे वेस्ट होता है, फिर भी हम सोचते हैं कि इतने सारे बच्चे हैं उनको पढ़ाना है, ठीक है, हमारे ऊपर भी प्रेशर होता है, और भी काम होते हैं, घर के काम होते हैं, कुछ हमें भी पढ़ना होता है, पढ़ाना होता है और भी जगह, और जो है आपको भी पढ़ाना होता है, लेकिन आपके लिए टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। क्यों? क्योंकि हमें पहले वीडियो बनानी होती है, फिर उसके बाद उसके स्कैन करने होते हैं क्वेश्चन, क्योंकि अगर क्वेश्चन स्कैन नहीं होंगे तो यहाँ पे जो है आपके क्लियर नहीं दिखाई देगा। अब उसके बाद में फिर क्या होता है, फिर कन्वर्ट होती है, क्योंकि हम जो कैमरे से वीडियो बनाते हैं उसमें कम की कितने जी बी की, आठ जी बी की वीडियो बनती है, कम से कम आठ जी बी की वीडियो बनती है उस केस में। अब आप बताओ हम कैसे माने। तो सिर्फ आपसे सिर्फ हम एक छोटी सी चीज़ मांग रहे हैं, सिर्फ कमेंट और लाइक और शेयर अगर अपने फ्रेंड सर्कल में कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है फ्रेंड्स, ये चैनल आपके लिए खोला गया है, आपके लिए बेस्ट एकदम परफेक्ट चीज़, ठीक है, जहाँ पे हम बहुत सारे क्वेश्चन बेसिक भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं। ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों का मैथ में शायद जब तक अब अभी तक हमने कितने चैप्टर पढ़ लिए, पाँच से छः चैप्टर हो गए हमारे, तो वो एकदम परफेक्टली आपके क्लियर हो गए होंगे, मैं दावे से बोल सकता हूँ। ठीक है, क्योंकि जिन लोगों ने एकदम परफेक्ट तरीके से स्टडी किया होगा उनके, ठीक है, जो लोग बीच में से देखते हैं उनकी मैं गारंटी नहीं ले सकता, लेकिन जो लोग मुझे परफेक्टली फॉलो कर रहे हैं उनको तो मैं एकदम मैथ का हीरो, मतलब एक क्वेश्चन नहीं बचने दूंगा, ये मेरा वादा है उन लोगों से। तो प्लीज़ आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा, ये सारी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं। ठीक है, चलो फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बोल रहा है देख लेते हैं। ए कार्य कुशल में बी से तीन गुना कुशल है। ध्यान से देखना, ए जो है बी से बी से तीन गुना है, कितना, तीन। आप लोगों ने परसेंटेज कर लिया होगा तो सिंपली कर सकते हो। कार्य कुशल है तो ये क्या है, मेरी क्षमता, क्या है, मैंने एक पॉइंट लिखाया था कि कार्य क्षमता, क्षमता और समय का पॉइंट था, शायद आप लोगों को याद हो फर्स्ट डे बेसिक कॉन्सेप्ट वीडियो में, कि यहाँ पे जो है क्षमता का जो रिलेशन है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, समय के। मतलब अगर समय बढ़ेगा या समय घटेगा तो क्षमता ज़्यादा लगेगी, या फिर क्षमता हम ज़्यादा लगाएंगे तो समय कम लगेगा। भाई अगर मैं जल्दी जल्दी काम करूंगा तो समय तो कम लगेगा, सीधी सी बात है। अब ये क्षमता है तो इसका जो रेशियो हम समय का निकालेंगे रेशियो, तो वो क्या हो जाएगा जरा बताइएगा। बहुत सारे लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता तो कितना हो जाएगा, एक अनुपात तीन हो जाएगा। समझ गए। अब आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है और इसलिए किसी कार्य को पूरा करने में बी से साठ दिन का समय कम लेता है। अब भाई एक दूसरे से कम समय ले रहा है, कोई किससे ले रहा है हमें उससे मतलब नहीं है, सिर्फ ये देख रहा है कितना कम है, दो कम है। भाई क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना कम बोल रहा है, साठ मिनट। कितना बोल रहा है, सिक्सटी दिन, साठ दिन है, ठीक है, मिनट नहीं है, डेज है, ठीक है, सिक्सटी डेज। अच्छा तो एक बराबर कितना हो जाएगा, तीस दिन। तो एक काम कीजिएगा, इनके जो रेशियो है ना, रेशियो में मल्टीप्लाई कर लीजिए, किसी भी एक में कर लीजिए, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इसमें कर लेता हूँ, एक में मल्टीप्लाई तीस का करूंगा तो ये कितने आ जाएंगे, इसके परफेक्ट डे आ जाएंगे कितने, तीस दिन, ठीक है, तीस दिन आ गए। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा, तीन तिरका नौ, मतलब नाइन्टी डेज। अब देखो कहानी यहाँ पे, ठीक है, मैं इधर से रफ कर दूं इसे। चलो अब देखो यहाँ पे क्या है कि हमें निकालना होता है कुल कार्य। कुल कार्य कैसे निकालते हैं भाई, समय में गुणा कर देते हैं किसका, क्षमता का, किसका, क्षमता मतलब इफिशियंसी का, ठीक है। अब हमारे पास कुल कार्य तो हमें निकाल लेंगे, समय कितना है भाई, समय अगर मैं इसका लेता हूं तो इसी की क्षमता लेनी है। ये ऊपर क्या है, एक ही क्षमता, और ये क्या है, समय। समय परफेक्ट ले लेना है और क्षमता जो है रेशियो मतलब इतनी ही होती है, समझ गए। अब यहाँ से कुल कार्य निकल के आ जाएगा तीन तिरका नौ मतलब नाइन्टी, क्या है ये मेरा कुल कार्य। अब आप बोलेंगे सर वहाँ से लूँ तो वहाँ से भी आप देख सकते हो, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। देखो यहाँ पे तो नब्बे हो गए, नब्बे इंटू एक करेंगे तो नब्बे तो होगा। तो देखो यहाँ कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, आप चाहे यहाँ से कुल काम निकालो या यहाँ से, बस कंडीशन ये है कि अगर आप इसके दिन लेते हो तो इसी की क्षमता लोगे, ठीक है। अगर इसके दिन ले रहे हो तो इसी की क्षमता आएगी, तो नाइन्टी इंटू एक करेंगे तो नब्बे एकम नब्बे हो जाएगा, तो वही चीज़ आ जाएगी। अब क्वेश्चन इस काम को करने के लिए किस किस को नियुक्त कर रहा है, किस किस से करवा रहा है, वो देख लेते हैं। तो क्वेश्चन में इस काम को किसने, एक साथ कार्य करते हुए वे इस कार्य को कितने दिन में, कितने समय में पूरा करेंगे। तो मतलब अब एक साथ काम करवा रहे हैं, तो एक साथ काम करने के लिए ए और बी की इफिशियंसी ऐड कर लूँ, तो ए और बी की इफिशियंसी जोड़ेंगे तो कितनी हो जाएगी भाई, चार। अब यहाँ पे लिख देता हूँ मैं नीचे, तो ए प्लस बी जो है नाइन्टी वर्क्स को दोनों मिलकर करेंगे तो एक दिन में कितना करना है, चार। अब एक काम कर लें, आधा कर लूँ, पैंतालीस बट्टे दो, पैंतालीस बट्टे दो मतलब बाईस सही एक बट्टे दो, इतने दिन में कंप्लीट कर लेंगे। और ये मेरा क्या कहलाएगा, आंसर है ना। बहुत सिंपल, कुछ नहीं है। एफिशिएंसी वाले में सिर्फ आपको ये पॉइंट याद करना है और इसके बेसिस पे सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। ये इससे हमें क्या हेल्प मिलती है, सिर्फ इतना कि अगर कोई पूछे कि यहाँ पे रेशियो उल्टा क्यों होता है, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, विपरीत होता है, ठीक है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, अगर क्षमता बढ़ती है तो समय कम होता है, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है, ये चेंज हो जाता है। थ्री रेशियो वन है तो हम इसे लिख सकते हैं थ्री रेशियो वन, ठीक है। रेशियो क्या है, पलट जाते हैं। अब जो है यहाँ से देखो कोई दूसरे से कितना अधिक है। अच्छा आप बोलोगे सर हम पहले से ही ले लेते तो, तो फ्रेंड्स अगर पहले से ले लेते वो क्षमता है और आप समय को और आप समय को उससे कंपेयर करोगे तो वो चीज़ गलत होगी, ठीक है। इसलिए मैंने क्या किया, पहले ये समय लिया, क्योंकि क्वेश्चन में भी क्या गिवन है हमें, सिक्सटी मिनट या सिक्सटी डे, सिक्सटी डे साठ दिन क्या है मेरा समय है, तो हमें ये समय का रेशियो बनाना पड़ेगा। हम ऊपर से तो ले लेते लेकिन फिर एक्यूरेट नहीं होता, हम एफिशिएंसी नहीं निकाल पाते। दिन ही तो निकाल लेते लेकिन दिन तो हमसे पूछे ही नहीं है। एफिशिएंसी निकालेंगे फिर उसके बाद कुल काम निकलेगा, कुल काम निकलने के बाद में जब काम कराएंगे जब जाके बाईस सही एक बट्टे दो, जो कि ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट होगा। समझ गए। तो चलो तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं, ये आपकी यहीं तक क्लास समाप्त होती है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना। और सबसे बड़ी बात, अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो सबसे पहले आप सीरीज वे में स्टडी कीजिए। और सेकंड पॉइंट की प्लीज अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाना। और जो पुराने फ्रेंड्स हैं उन लोगों ने, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो कि मतलब बार बार प्रेस करते हैं, तो फ्रेंड्स मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगा सब्सक्राइब वाला बटन सिर्फ एक ही बार दबाया जाता है, ठीक है। जब तक वो रेड होता है सिर्फ उसी टाइम पे दबाते हैं, जब वो वाइट मतलब स्क्रीन जैसा कलर फुल हो जाता है तो फिर उस टाइम पे हमें प्रेस नहीं करना होता, ठीक है। तो सिर्फ इतना ही बोलूँगा, अगर आपके में भी रेड सब्सक्राइब बटन आ रहा हो तो आप उसे प्रेस कर लीजिएगा, फिर बाद में प्रेस नहीं करना है। सब्सक्राइब ओनली एक बार करना है, शेयर आपको बार बार करना है, लाइक और कमेंट रेगुलर वीडियो पे मिलके, ठीक है। फिर हम चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना।